iit मद्रास ने JEE advance के नतीजे जारी करने के बाद लिस्ट जारी की, जिसमें 48,000 से ज़्यादा उम्मीदवारों ने परीक्षा दी थी। इनमें 7,900 के करीब महिलाएं हैं। इनमें बॉम्बे जोन की द्विजा पटेल ने बाजी मारी है, लेकिन इंदौर की पोजीशन पर सिद्धार्थ अग्रवाल का भी नाम है, जिन्हें 306 रैंक मिली है।
मेरा नाम सिद्धार्थ अग्रवाल है और मेरी ऑल इंडिया रैंक 306 आई है। मैं रोज़ाना 12 से 14 घंटा पढ़ाई करता था। जनरली जो शुरू शुरू में स्ट्रैटेजी रहा कि पहले तो सारे सब्जेक्ट्स को इक्वल टाइम दिया, अपने टीचर्स और अपने पीयर्स के साथ मूव करना, एक अपना आपस में कंपटीशन रहता है कि हमको आगे आना है, तो वो बना रहता था। हॉस्टल में पढ़ाई का ही माहौल था, तो जनरली बच्चे पूरे टाइम लगे रहते थे कि कोई किसी से आगे ना निकल जाए। और मेरा ज़्यादा फोकस केमिस्ट्री और मैथ्स की तरफ रहा, क्योंकि केमिस्ट्री का पोर्शन बड़ा है, पर अगर आप उसको याद कर ले तो मार्क्स उसमें बहुत ईजिली आ सकते हैं। मैथ्स जनरली लेंदी होता ही है, तो बेसिक उसमें प्रैक्टिस is must. पढ़ाई जैसे कभी टेस्ट में कम नंबर आते हैं तो बच्चे को एक टेंशन बनी जाता है कि यार ये क्या हो गया, कि जनरली जो बैच में अगर रैंक गिर रहा है या फिर बहुत ही कम नंबर आ रहा है, तो उस वक्त अपने मम्मी पापा से बात करता था तो वो समझाते थे कि नहीं, एक दो बार की बात है, या फिर कभी कभी हो जाता है कि बच्चे के ज़िंदगी में अप डाउन चलते रहता है। तो उसके बाद थोड़ी देर मम्मी पापा से बात करता था, अपने दोस्तों से बात करता था। तो उसके बाद जो बेसिकली इससे टेस्ट में नंबर कम आने से निराश नहीं होना चाहिए। इसका मतलब है कि टेस्ट में हमारे पास इम्प्रूवमेंट का बहुत ज़्यादा स्कोप है। तो उसके बाद तुरंत ही टेस्ट के बाद हमको इम्प्रूवमेंट, मतलब जो हमारी एक कॉपी बनती थी कि हमको क्या गलत हुआ क्या नहीं बना, तो उसका एक पूरा सिस्टमेटिक नोट्स था कि उसमें फिर हम वो करते थे एनालिसिस पूरे टेस्ट का। मेरा 8th 10th तक हॉबी था कि मैं चेस खेलता था और आउटडोर गेम्स में मैं बैडमिंटन और टेबल टेनिस खेलता था।
0.4% आया था, तो हमें लगा कि कुछ कर सकता है, काफ़ी अच्छा कर सकता है। एलन के टीचर्स ने इसको बुला लिया, तो हमने उनके हवाले कर दिया कि जो भी करेंगे वो बेस्ट ही करेंगे। उसके बाद इसने काफ़ी अच्छा किया है।
ओके।